चलो भाई, अब हमरे मन तनिकुन दोसर जानकारी लेवब टिशू कल्चर उत्तक समवर्धित पोधा मना खेती काले काले इकर खेती करिक चाहिए इकर से काका फैदा मन भेटाई हमरे मन के सिसोब के जानब तो पहले सोब सागे हमरे मन देखा कि टिशू कल्चर उत्तक समवर्धित पोधा मन कर खेती काले करल जाए पहल है इकर मन बेगर रोग कर रहेल माने कि इकर में रोग नहीं होएल दोसर है इक बागी पोधा मन से आगे है फूल और फर देल देखो भाई, जदी बागी पोधामन से ये आगे फोल और फ़र देवी, तो रोरोमन कर खेती बढ़िया होई, तो उकर से रोरोमन के लाभो जल्दि भोटाई, तो कालो भाई कर परियोग निकर आल जाए तिसर है, सभी पोधामन एक संगे फूल और फर्मन देन, जिके एके संगे बेचकले भेजल जा सकेल चोथा है, टिशु कल्चर पोधामन से उपजल फर्मन बेसोयल पाच्वा है, बासकर गच मजबूत हैल और फूल दार पोधामन में फूल मन बढ़ और जट के खिलेल बासकर गच मन के टिशु कल्चर से उपजाल जाय सकेल इकर से बढ़ियां बास भेटायल और जी फूल मन कर खेती करो न ओहो मन टिशु कल्चर के अपनाएके फूल मन कर खेती केर सकें उकर से जट-जट फूल और बढ़ बढ़ फूल मिली उत्तक समवर्धित टिशू कल्चर पोधा लगायकर बढ़ियां विधिमन के अभामरे मन देखब पहिल है दू फिट लंबाई, दू फिट चड़ाई और गारा फिट गहराई कर गाढ़ा के कोड़ लेवें दूसर है गाढ़ा में 5 किलो ग्राम सडल गोवर माइन के और नीम कर खरी के बेज से मिसाय के गाढ़ा में भई दवें तिसर है गाढ़ा के भईर के गाढ़ा के भईर के एक हफता बादे पोलिथिन पाकिट के भईर के माने की छोट-छोट पोधा मन पोलिथिन पाकिट में राखल रहला तो उन पोलिथिन पाकिट के फैर देऊ और उकर भित्रे कर माटी सहित पोधा के रोप देऊ दू पोधा कर मधे कर दुरी कानियर रखे व्रोरे मन लंबा किसिम ले 9 फिट से 9 फिट कर दुरी रखें और बोनी किसिम ले 6 फिट से 6 फिट पोधा कर चैरोबटे एक हाथ कर गुलाई में थाला बनाए लेँ थाला मन के जोड़ के पटावन करें इसन पोधा मन के बारिस कला में पठायक कर जोरत नी होई भै, पोधा मन अग पोशन ले माइंद कर मात्रा केसन रिएक चाहिए? पोधा रोपे कर पाचे यूरिया कितना देब, स्फूर कितना देब और पुटास कितना देब सिके नोट करू पहिल है, 35 पोधा रोपे कर पाचे यूरिया देखे रोरे के 50 ग्राम, स्फूर 125 ग्राम, पुटास 45 ग्राम दोसर है, 70 पोधा रोपे कर पाचे, 100 ग्राम यूरिया, 125 ग्राम स्फूर 100 ग्राम पुटास दीसर है 105 पौधा रुपे कर पाचे 100 ग्राम यूरिया, स्फूर 125 ग्राम पुटास 100 ग्राम 140 पौधा रुपे कर पाचे 100 ग्राम यूरिया के देदू, 125 ग्राम स्फूर के और 100 ग्राम पुटास के देदू पाच्वा है 175 पौधा रोपे कर पाच्छे 90 ग्राम यूरिया के देव इसफूर के 125 ग्राम और पुटास के 100 ग्राम चलो अब इके तु लगाए ले ले रो रेमन अब आगे का करेक है से के जानू पहिल है पटाइक ले ड्रिप विवस्था कर परियोग करें ड्रिप विवस्था उके कहना भाई कि जिकर में बूंद बूंद से पानी पटाल जैल कोनोनियर कर पिलवा या की बिमारी मन जदी लाइक जै तो जैव प्रोध्योगी की महा विद्याले बिर्शा कृशी विश्वविद्याले का के राची से संपर्क करू अब चलो हमने मन जानब की मौसम खेती परामर्स सेवा का है इकर का काम है